इसका होगा मेया जी बड़ा सवाल है दिल्ली में आज मेयर और डेपीटी मेयर के एपाद के लिए जो है चुनाव होने जा रहे हैं वोटिंग प्रक्रिया शिरू हो चुकी और इसी बीच आपको बता दे मानोनी छे पाशोदों को शपत दिलवाई गई है मेयर चुनाव से पहले सदन की कारवाई जारी है बीजेपी ने सदन में जैर शिरी राम के नारे लगाए और इसी बीच बता दे की बोटिंग प्रक्रिया शुरू हो गई और अब से कुछी देर में साफ होगा कि किसकी इस बार मेयर बनने वाली है या आमादमी पाची या बीजेपी आमने सामने की चकर है आपको बता रहे किस तरीके से तदन की कारवाई जो छे तारीकों ये बोटिंग प्रक्रिया होनी थी मेयर का चुनाव होना था हंगामे के बाद नहीं हो पाया लेकिन आज चुनाव होगा आमादमी पाची के पास बहुमत है लेकिन बीजेपी अपनी ताकत की भी धमक दिखा रही है बीजेपी भी अपना दावा ठोक रही है अब देखना होगा कि दिल्ली के मेर की सीट पर कौन काबिज होता है आम आदमी पार्ची काबिज होती है या बीजेपी आमने सामने 134 पार्ची के और आम आदमी पार्टी की बात करें तो वहुमत आम आदमी पार्टी के पास है बीजेपी की पास एक सो पाच पार्शद हैं अब देखना होगा की कौन जो है इस सत्ता पर काबिज होता है वोटिंग प्रक्रिया शिरू हो गई है बैलेक्ट के जो रंग है वो भी अलग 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 रखे ग साथ में आ रहे हैं और इसी बीचे एक और पड़ी खबर की तरफ रुक कर लेते हैं पार्शदों की शपत के बाद मेयर और जेपीटी मेयर का चुनाव होने वाला है NTV के सदन के अंदर मार्शल तैनाथ किये गए है सदन के बाहर में गेट पर दिल्ली पुलिस तैनाथ है civic center में पहला military forces भी तेनाद अब समझ सकते हैं किया एहमियत है इस चुनाफ की क्योंकि बड़ी संख्या में civic center के बाहर पहला military force तेनाद की गई है और साथी साथ बाहर की तरफ दिल्ली पुले सनाद है और सदन के अंदर marshal को तेनाद किया गया है ताकि इस बार पिछली बार की तरह नाफ हो है जो छे तारिकों हंगामा हुआ है उस हंगामे की बज़े से ये चुनाब देरी से हो रहे हैं और इसको देखते हुए सुरक्षा के इंतजाम किये गए हैं और साथी साथी का जा रहा है कि आज ये साफ हो जाएगा कि मेर और कियेगा आम अद्मिर पार्टिक 134 है बीज़े सी के 104 है कॉंग्रस के 9 है अन्य के खाते में 30 यानि के समांग पाशद है जो बोचिंग प्रक्रिया में भाग लेंगे इसके अलावा अगर बात करें पाशदों के अलावा 10-7-14 बिदायक है जोनोंने बोचिंग जाननी है बो अब परिसीमन के बाद एक ही MCD हो गई है यानि कि अब पूरी दिल्ली का मेर एक होगा पूरी दिल्ली का राजा एक होगा यानि छोटी सरकार में अब कौन काबिस होता है ये देखने वाला सवाल होगा क्योंकि आम अद्मिर पाशदी का बहूमत है लेकिन अगर बीजेपी की बात करें तो बीजेपी अपना दावा भी ठोक रही है बीजेपी भी ये आश्वस्त नजर आती है कि वो अपने कहीνα कहीं सरकार बना सकती है, हालंकि हम अद्मी पात्ची की बात करें, उनको जो है कही ना कही क्रॉस वोटिंग का डर भी सता रहा है, क्रॉस वोटिंग का डर सता रहा है लेकिन देखना होगा कि तस्वीर कैसे साफ हो बाती है रेका गुपता बीजेपी की उमीदवार है, शैली और अम अद्मी पात्ची की उमीदवार है और आमने सामने देखना होगा कि कौन सी महिला अब दिल्ली पर राच करती है MCD पर राच करती है, MCD की सीट पर बैठती है आपको बतारे कि पूरी चुनावी प्रक्रिया के अगर बात करें तो पिछली बाद जो हंगामा हुआ था छे तारिफ को अगर आपको याद होगा कि सदन चलने नहीं दिया क्या था और वो इसलिए हुआ था, क्योंकि जो पुराने, जो नॉमिनेटिद तमाम पाच्रद होते हैं उनको शपत पहले दिलाई गई थी, लेकिन अब तक जो चला, आराता चलन उसके हिसाब से उनको बाद दिलाई जाती है इसी भी दिली से एक और खबर की तरफ रुक कर लेटे, MCD मेर चुनाफ को लेकर के आमाद्मी पार्टी ने बड़ा आरोफ लगाया है, चुनाफ से पहले MCD सदन में फोर्स घुसी है, आमाद्मी पार्टी ने नियमों के उलंगन का बड़ा आरोफ लगाया है MCD सदन के अंदर हथियारों की इजाज़त कैसे, सुनाफ से पहले MCD सदन में अर्ध सैनिक बलो की तैनाती है, आपको बता दे कि अर्ध सैनिक बलो की तैनाती है, पैरा मिलिटरी फोर्स की तैनाती है और साथ इसाद दिन्नी पुलिस भी भापर तैनाथ है यानि कि सुरक्षा जो है हर मुद्धे पर जो है हर लेवल पर लगाई गई है और सुरक्षा को लेकर सवाल भी आम आदमी पार्टी ने उठाए है कि सदन की अंदर किस तरीके से फोर्स को तैनाथ किया गया है हथियार लाए गए है ये बड़ा सवाज जो है आम आदमी पार्टी ने उठाया है जाधर जानकारी के साथ हमासा चुड़ गया हमारे सायोगी नवीन निशाद नवीन ताज़ा अपडेट क्या है MCD की चुनाफ प्रक्रिया किस तरपर पहुंची है सबसे पहले MCD की कारवाई चुरू हुई और सबसे पहले जो एल्डर मैन है यानि जो नॉमनेटेड पार्षद थी उन्होंने शपत ली हलाकि आमादी पार्टी निश्टा विरोज किया लेकिन हंगामा नहीं हुआ उसके बाद जो चुने हुए पार्षद है वो अभी कैसे मैं धिरे धिरे शपत ले रहे हैं और अभी तक कुल 65 के करीब जो पार्षद हैं सबस ले चुके हैं इसमें सुल्तानपुरी माजरा से बौभी किन्नर जो दिली की पहली और एक मात्र किन्नर उमिदवार है जिने आमादी पार्टी में टिकर दिती सुल्टानपुरी माजरावार से उन्होंने भी शपत ले लिए कुल 200 जो पार्षद है उन्हें सपत लेनी है और उसके बाद जो मेर के चुनाओं की प्रक्रिया है जो सुरू होगी सुरक्षा विवस्ता बढ़ा दी गई है जो तमाम CRPF के जवान है जो दिली पुलिस के जवान है वो डिप्लॉई किये गए है हाउस के अंदर भी मार्षा स्टैनाद किये गए है क्योंकि 6 जन्वरी को जो हमने MCD के अंदर हंगामा देखा था कि पार्षदों में हाथा पाई हुई थी कुर्तिया तक चली थी उससे सबक लेते हुए MCD ने आज पहले से इस रख्षवस्ता बढ़ा दी है जो तमाम CRPF के डिप्लॉईमेंट है वो चप़े चप़े पर की गई है और आज जो इस्थिती है वो अभी तक पूरी तरह से शांतिक पूर्ण है हलांकि शुरू में थोड़ा हंगामे के आसार थे लेकिन आमादी पार्टी ने बस विरोध किया हंगामा देखने को नहीं मिला और अभी के समय जो सदन है वो सुचारू रूप चल रहा है और एरिया वाइज जानि जो कॉंस्ट्टिंसी वाइज होती है उस हिसाब से जो त नवीन आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि चुनाब प्रक्रिया जो है कुछी देर में शुरू होगी क्योंकि अभी शपत ग्रेंड का ही कारकम चल रहा है शपत के बाद जो है वो जो है पूरा बालेट पेपर के जरिये जो है फोचिंग होगी कि कौन बनेगा मेर कौन बने है बीजेपी की तरफ से बिल्कुल देखिया सौरभ भार्द्वाज पूरे मामले को लेकर ट्वीट किया था और इक वीडियो शेयर किया था जिसमें में M.C.D. के अंदर जो सिविस सेंटेर उसके अंदर चप्पे चप्पे पर सक्षा कर्मी दिखाई जे रहते और हमने भी देखा था कि जो M.C.D. का सदन है उसके अंदर काफी संख्या में दिल्ली पुलिस और के जवान और जो मार्सल्स है वो तैनास किये गए है आमादी पार्टी लगतार ये मुद्दा उठा रही है कि एक किले में तब्दील कर दिया जया है संगीन के साय में जो प्रत्रिया है वो पूरी की जा रही है लेकिन सदन के अंदर जो सुरक्षा कर्वी मौदूद है उन्हें लेकर सौरफ भारद्वाज में मुद्दा जरूर उठाया था अला कि अभी तक पूरे मस्ले पर बीजेपू की तरफ से कोई जवाबी प्रत्रिया सामने नहीं आई है जिस से नवीन अब बता रहे है कि अलग-अलग स्तरों पर सुरक्षा तैनात की गई है और शांतिपूर तरीके से अभी तक सदन की कारवाई चल रहे है क्या हमना जाए कि इस बार जो है कोई बाधा नहीं आएगी MCD में मेयर, जेपीटी मेयर और स्टांडिंग कमीटी का चुनाब जो है आज सांतिपूर तरीके से संपन हो जाएगा बिल्कुर देखिए अभी तक जो टेंडेंसी चली आ रही है उसके आपसे सबकूर सांतिपूर तरीके से चल रहा है जो पार्षाद है वो धीरे धीरे शफ़ते रहे हैं अपने चली उमीद हम कर रहे है कि नवीन आज जो है ये पूरा काम जो है शांतिपूर वक तरीके से संपन होगा अब जुड़े रहे मेरे साथ इस वीच एक खबर आ रही है बीजेपी नेता हंस राज हंस का बड़ा बयान सामने आया है दिल्ली में मेयर बीजेपी का बनेगा हंस राज हंस ने बात कही है मीडिया के सामने नतीजा बीजेपी के पक्ष में आएगा हंसराज हांस आमादमी पार्टी सदन को नहीं चलने देना चाती है ये आरोपी हंसराज हंसले लगाया है नवीन आपके पास आऊंगी इस पर जाना चाऊंगी लेकिन उससे पहले सुनबाते हैं कि क्या कुछ कहा है हंसराज हंसराज हम सिर्फ सवाल करना उनके पास कोई जवाब नहीं होता लेकिन सर्थ करिश्टाहिक और जैनिवेसर पास वो फ्री हो चुके है न साव ने सब फ्री और जैनिवेसर पास वो फ्री हो चुके है न साव ने सब फ्री कर दी दुकाने बंद कर दी हैं उनके तो परिशान है फ्रस्टेटिड है ऐसी बाते वही बंदा करता है जो फ्रस्टेशन का श्कार है बीजे पी का उनका काम सिर्फ सुआल करना उनके पास कोई जवाब नही फ्री हो चुके है न साव ने सब फ्री कर दी दुकाने बंद कर दी हैं उनकी तो परिशान है फ्रस्टेटिड है ऐसी बाते वही बंदा करता है जो फ्रस्टेशन का श्कार है बीजे पी का उनका काम सिर्फ सुआल करना उनके पास कोई जवाब नहीं होता लेकिन सब्कर इस फ्री हो चुके है न साव ने सब फ्री कर दी दुकाने बंद कर दी हैं उनकी तो परिशान है फ्रस्टेटिड है ऐसी बाते वही बंदा करता है जो फ्रस्टेशन का श्कार है बीजे पी का उनका काम सिर्फ सुआल करना उनके पास कोई जवाब नहीं होता लेकिन सब्कर इस फ्री हो चुके है न साव ने सब फ्री कर दी दुकाने बंद कर दी हैं उनकी तो परिशान है फ्रस्टेटिड है ऐसी बाते वही बंदा करता है जो फ्रस्टेशन का श्कार है बीजे पी का उनका काम सिर्फ सुआल करना उनके पास कोई जवाब नहीं होता लेकिन सब्कर इस तरीके से हंसराज हंस को आपने सुना उन्होंने काफी जो है ये आश्वस तरीके से कहा है कि मेयर तो बीजे पी का बनेगा अब इसे कैसे देखते हैं क्या अमदनी पार्टी को भी इस बयान को लेकर के खतरा नजर आ रहा है क्रॉस वोटिंग हो सकती है बीजे पी किस बिन मेर है वो बन तकता है क्योंकि संख्या के बात करें तो आमाजनी पार्टी के पार्षदों की वो है उसके अलावा जो मेर के अगर हम बात करें तो जो गहुमत चाहिए वो आमाजनी पार्टी के अलावा जहीं है वो है पार्षदों की क्रॉस वोटिंग क्योंकि जो कॉंग्रेस है वो चुनाओ प्रक्रिया से पूरी तरह से दूर है उन्होंने साफ कह रखा है कि हम अपने मत का प्रियोग नहीं करेंगे चुनाओ में हिस्ता नहीं लेंगे लेकिन क्योंकि MCD है यहां जो दल बदल कानून ह वो लागू नहीं होता और बैलेट पेपर के ज़िए वोटिंग होती है तो यह भी पता नहीं लगाए जा सकता कि आप क्रॉस वोटिंग किसने की है तो BJP लगतार यह दावा कर रही है कि मेर उनका होगा लेकिन आम आदमी पार्टी पूरी तरह से अस्वस्त है तो उनका को परोग का आरोप आम आदमी पार्टी ने तब भी लगा था तो इस बार क्या कुछ कहना है इस बार भी किसी तरह का आरोप जो है आम आदमी पार्टी ने वीजे पेपर लगाया है पूरा विवाज हुआ था वो एल्डर मैन को लेकर हुआ था और आज प्रक्रिया है वो पूरी तरह से शांतिपूर्ण है सब कुछ स्मूज प्रोस्टेस से हो रहा है क्योंकि आमाजी पार्टी आपको ये साफ पता है कि एल्डर मैन मेयर के लेक्शन में वोट नहीं देंगे हलाकि उन्होंने पहले ओच जरूर ली उसका हलका सा विरोज भी आमाजी पार्टी ने किया लेकिन आमाजी पार्टी के लिए रहात की बाती है कि जो कल मिनट के डॉक्मेंट का है उसमें इस बात का जिक्र है कि जो एल्डर मैन है वो पहले ओच ले सकते है तो इसे लेकर आ जो नॉमिनेर्टेड काउंसलर्स होते हैं उन्हें बस जो जो जोन्स के एलेक्शन्स होते हैं में वहाँ वोटिंग राइट का दिकार होता है हाउस के अंदर नहीं होता इससे लेकर भी पिशली बार आमादमी पार्टी ने मुद्दा बनाया था लेकिन अभी तक ये जो मुद्दा है वो पूरी तरह से शांस है तमाम जो चुने हुए पार्षद है वो धीरे-धीरे शफ़त ले रहे हैं जी और अपने दर्शुकों के एक बार दिखा देते हैं कि सदन में किस तरह की कारवाई चल रही है जैसा कि नवीन बता रहे हैं कि अभी सिरफ ओत की प्रक्रिया चल रही है सीधी तस्वीरे आपको दिखाते हैं ये तस्वीरे जो है इस वक्त सदन के अंदर की है जहाँ पर कारवाई चल रही है और मार्शल अंदर तैनाद किये गए जिसको लेकर के आमादमी पार्टी ने सवाल उठाए है और बीजेपी पर तमाम आरोप लगा हैं लेकिन बीजेपी महाँ पर अपने आप के लिए ये कह रहे है कि इस बार मेर तो बीजेपी का होगा किस बिना पर कह रही है क्योंकि वो वहुमत से दूर है देखना होगा और आमादमी पार्टी की बात करें तो क्रॉस मुटिंग का खत्रा हमेशा बना रहता है जिसके पास वहुमत होता है लेकिन अब देखना ये होगा कि दिल्ली में छोटी सरकार में कौन शीर्ष पर बैठता है कौन MCD का मेर बनता है कौन MCD का जेपिटी मेर बनता है स्टांडिंग कमिटी का भी चुनाव आजोना है तो आपको बता रहे किस तरीके से दिल्ली में मेर का चुनाव चल रहा है सियासी घमासान चल रहा है मेर का चुनाव होगा और फिर उसके बाद जो है ये साफ हो जाएगा कि किसके खाते में आता है मेयर और डेपिटी मेयर का ये पद क्योंकि दिली की छोटी सरकार कहीं जाती है MCD और परीसीमन के बाद ये पहली बाद जो है चुनाव हो रहा है और इसमें देखना होगा कि कौन इस सत्ता पर होता है क्योंकि बहुमत की बात करें आमादी पाचे के पास बहुमत है बीजेपी के पास बहुमत नहीं है बहुत दूर है लेकिन बीजेपी दावा ठोकती आ रही है कि इस बार मेयर उंका होगा लेकिन किस बिना पर बोल रही है देखना होगा कि गिदल बदल कानून की जा रही है वोटिंग होगी तो ये देखना होगा कि इस बार MCD में कौन आता है